जय हिंद, जय जोहार। मैं Swapnil Tiwari इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, hostel warden परीक्षा की तैयारी आपकी जम के चल रही होगी, यही आशा मैं आप सभी से करता हूं। और hostel warden की आपकी इस तैयारी को और मजबूत बनाने के लिए, जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, computer के इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न और जो एग्जाम में आए हुए प्रश्न है उसकी एक सीरीज। जी हाँ, तो आज इस वीडियो से हम इस सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं। इस सीरीज के अंतर्गत computer के हम एमसीक्यू देखेंगे। जैसे आज का हमारा पहला टॉपिक है computer का परिचय और उसके प्रमुख भाग, इस चैप्टर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज हम इस वीडियो के अंतर्गत व्यापम की परीक्षाओं में जितने भी इस टॉपिक से संबंधित प्रश्न आए हैं, आज हम उन्हें ही देखते चलेंगे, लाइन से सीरीज में देखते चलेंगे। कोशिश करेंगे कम से कम 30 क्वेश्चन हम एक वीडियो के अंतर्गत कवर कर सके। और इसके साथ ही आ, हमारा जो ये इस वीडियो सीरीज को लाने का उद्देश्य है वो ये है कि जब हम एमसीक्यू को सॉल्व करते हैं तो केवल ये आंसर है ऐसे नहीं पढ़ना है, हमें उसके सारे ऑप्शन को स्टडी करना है। मतलब एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए हैं, अर्थात हमें चार आंसर की तैयारी करनी है, चार स्टेटमेंट हमको पढ़ना है कि अगर इस प्रश्न का ये आंसर है तो बाकी तीन भी किस किस प्रश्न के आंसर हो सकते हैं, बाकी तीन का भी डिटेल एनालिसिस हमें करना है। तो इस प्रकार हम इस वीडियो सीरीज को शुरू करते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस सीरीज को हम प्रारंभ करते हैं। ठीक, इसके पहले मैं आप सभी को फिर से एक बार बोलना चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और इस चैनल को Swapnil Tiwari Chandra Academy और Chandra Academy का official channel Chandra Academy the guide, दोनों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल से जुड़े रहें। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन। देखिए, कुछ प्रश्न ट्रिकी रहेंगे, कुछ प्रश्न हो सकता है आपके लिए नए रहे और बहुत सारे प्रश्न सरल रहेंगे, क्योंकि computer व्यापम की परीक्षाओं का लगभग एक पोर्शन रहता ही है, इसलिए computer के बहुत सारे प्रश्न बहुत सारे प्रश्न रिपीटेड रहेंगे और कुछ तो बहुत सरल रहेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन हमें लिखा हुआ है कि computer का एक एएलयू यूनिट जोड़ और घटाव कर सकता है, सभी प्रकार के अंक गणितीय ऑपरेशन कर सकता है, तर्कीय ऑपरेशन कर सकता है, उपरोक्त सभी। तो हमें समझना है एएलयू। एएलयू क्या होता है? एएलयू होता है arithmetic and logic unit. ALU कहने का मतलब क्या है भाई? एएलयू होता है arithmetic and logic unit. Arithmetic and logic unit, इसे हम क्या कहते हैं? एएलयू।
एरिथमेटिक कहने का मतलब है ये गणितीय ऑपरेशन कर सकता है। एरिथमेटिक कहने का मतलब जोड़, घटाव, गुणा, भाग, चार प्रकार के एरिथमेटिक ऑपरेशन कर सकता है। और लॉजिकल कहने का मतलब, लॉजिक यूनिट कहने का मतलब ये होता है आपके less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, equal to, ये सभी साइन क्या कहलाते हैं? लॉजिकल ऑपरेशन। तो एएलयू के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के ऑपरेशन होते हैं, जिसमें एरिथमेटिक में जोड़, घटाव, गुणा, भाग ऑपरेशन रहेगा और लॉजिकल में less than, greater than, less than equal to, greater than equal to and equal to operation होता है। अर्थात एएलयू लॉजिकल और एरिथमेटिक दोनों प्रकार के सभी प्रकार के अंक गणितीय जोड़ घटाव और तार्किक, लॉजिकल मतलब तार्किक, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो ऐसे ही हम एक छोटा सा टॉपिक एएलयू और उसकी सारी डिटेल को सीखते भी जाएंगे और उसका पूरा क्वेश्चन का आंसर भी देखते जाएंगे और उससे संबंधित क्या-क्या फैक्ट रहते हैं उन्हें भी हम कवर करते जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ क्वेश्चन सरल रहेंगे, जैसे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो हमसे क्या कह रहा है, computer का उपयोग किस क्षेत्र में कर सकते हैं? तो भाई दूरसंचार, टेलीकम्युनिकेशन। मैं आपको इंग्लिश में भी बताते चलूंगा क्योंकि इंग्लिश ट्रांसलेशन के लिए समय नहीं हो पाया, इसीलिए इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं कर रहा हूं मैं यहाँ पर, पर मैं आपको इंग्लिश में सारे टर्म बताते चलूंगा। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो भी निश्चिंत रहे, हम सारी चीजें इंग्लिश में भी देखते रहेंगे। तो computer का उपयोग किस क्षेत्र में कर सकते हैं? भाई दूरसंचार, टेलीकम्युनिकेशन, जी हाँ करते हैं, मोबाइल बातचीत की जा रही है। बैंकिंग, जी हाँ, नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग सभी आजकल computer बेस्ड है। चिकित्सा, मेडिकल, मेडिकल में भी यहाँ computer का उपयोग किया जा सकता है, इसीलिए आंसर होगा उपरोक्त सभी। तो ऐसे बोनस क्वेश्चन एग्जाम में दिखेंगे जिसे छोड़ना नहीं है। अगले क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। आप देखते चलेंगे कि ये सभी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है ना, तो मैं पहले आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन ही आपको कवर करा दूं, क्योंकि computer की तैयारी के लिए मान के चलिए आप कोई भी थ्योरी पढ़ते हैं, किसी बुक को फॉलो करते हैं या किसी कोर्स को फॉलो करते हैं, तो थ्योरेटिकल क्लासेस जो होती हैं उसमें जो फैक्ट कवर होते हैं वो आपका लगभग 80% सिलेबस कंप्लीट करता है, लेकिन 20% जो बचा हुआ सिलेबस है वो यहाँ के प्रीवियस क्वेश्चन से ही कवर होता है। तो इसीलिए प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत जरूरी है। प्रीवियस क्वेश्चन ही आपके व्यापम की तैयारी करवाएगा computer सेक्शन के लिए खासकर, तो इसीलिए हम प्रीवियस क्वेश्चन को टारगेट कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा computer का एक प्रमुख भाग नहीं है? तो भाई सीपीयू computer का प्रमुख भाग है, बिल्कुल सही। यूपीएस भी computer में लगता है, हमें पता है। एएलयू भी है, सीयू भी है। सीयू कहने का मतलब होता है आपका कंट्रोल यूनिट, सीपीयू कहने का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, एएलयू कहने का मतलब होता है अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। आप यहाँ पर समझिए एक फैक्ट की सीपीयू का ही हिस्सा है एएलयू और सीयू, ये सीपीयू का ही हिस्सा है। लेकिन हम यूपीएस की बात करें तो यूपीएस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। यूपीएस का फुल फॉर्म क्या है? अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, जिसे हम इन्वर्टर की भांति समझते हैं। लाइट गोल हो जाए तो पावर बैकअप देने का कार्य करता है, उसे ही हम क्या कहते हैं? यूपीएस। तो पहले तो यूपीएस का फुल फॉर्म याद रखना है। यूपीएस का full form uninterrupted power supply, यानी पावर सप्लाई में कोई बाधा ना आए, ऐसा उपकरण क्या कहलाएगा? यूपीएस। तो यूपीएस किसी भी computer में लगने के लिए एसेंशियल पार्ट नहीं है, जरूरी पार्ट नहीं है। बिना यूपीएस के भी आप computer चला सकते हैं। बस दिक्कत यही होगी कि अगर बिजली गोल होती है, इलेक्ट्रिसिटी चले जाती है तो आपका computer बंद हो जाएगा, लेकिन यूपीएस है तो 20-25 मिनट का पावर बैकअप मिलता है। तो इसीलिए निम्न में से कौन सा एक computer का प्रमुख भाग नहीं है? तो प्रमुख भाग कौन नहीं है? यूपीएस। हमें लगता है यूपीएस तो हम computer में लगे देखे हैं, वो उसका हिस्सा है, लेकिन वो computer का प्रमुख हिस्सा नहीं है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन में आते हैं, question number four. Question number four हमसे क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन computer की एक प्रमुख क्रिया नहीं है? डेटा संग्रहण, हिंदी में लिखा है, मैं आपको इंग्लिश में बताते चल रहा हूं। डेटा संग्रहण कहने का मतलब डेटा सेव, डेटा भंडारण कहने का मतलब हुआ आपका डेटा स्टोरेज, डेटा विश्लेषण मतलब हुआ डेटा एनालिसिस और डेटा प्रोसेसिंग, इंग्लिश ही टर्म है डेटा प्रोसेसिंग। तो देखिए सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी computer प्रोसेस तो करता है, डेटा को प्रोसेस करेगा। computer में हम फाइल सेव भी करते हैं, यानी डेटा संग्रहण भी होगा। हम स्टोरेज भी करते हैं, ठीक, तो जो हार्ड डिस्क में हम डेटा स्टोर करके रखते हैं वो स्टोरेज कहला रहा है, स्टोरेज डिवाइसेस होती है, तो डेटा भंडारण भी होगा। लेकिन डेटा विश्लेषण एनालिसिस, एनालिसिस कहने का मतलब ये होता है कि computer किसी चीज के बारे में जानकर सोचेगा और अपना निर्णय लेगा, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करता है, लेकिन computer का ये प्रमुख क्रिया नहीं है। तो computer हमारे लिए डेटा विश्लेषण या डेटा एनालिसिस नहीं करता। समझते चलना है, computer कोई बहुत विशेष कठिन सब्जेक्ट नहीं है, प्रश्न भी कोई बहुत कठिन नहीं आते हैं। computer की तैयारी आपको बहुत मजबूत करनी है तो दो चीजें आपको करनी है। एक, किसी भी अच्छी बुक को पढ़ना है या किसी अच्छे कोर्स को ज्वाइन करना है, और दूसरा पुराने क्वेश्चन का डिटेल एनालिसिस करना है। तो पुराने क्वेश्चन का डिटेल एनालिसिस तो मैं आपको फ्री में करवा दे रहा हूं, लेकिन यदि आप कोई बुक लेते हैं या कोर्स को ज्वाइन करते हैं, आप मेरे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। computer के रिकॉर्डेड कोर्स मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए की फीस पे आपको उपलब्ध हो जाएगा, जिसमें कंप्लीट रिकॉर्डेड लेक्चर आपको मिलेंगे। और इसके अलावा computer की यदि आप लाइव क्लास भी करना चाहते हैं तो उसकी फीस मात्र एक हजार रुपए रहेगी। एक हजार के अंतर्गत computer का डिटेल क्लास को आप पूरा ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा computer सिस्टम का प्रोसेसर नहीं है। ठीक, तो भाई ये हम पढ़ेंगे तभी हमें पता चलेगा। ये आपका CGVYAPAM मंडी निरीक्षक 2021 का क्वेश्चन है ये। भाई एएमडी, एएमडी आप याद रखिए प्रोसेसर की कंपनी है, इसीलिए एएमडी के साथ जो भी लिखा हुआ रहेगा वो computer का प्रोसेसर है। इंटेल, इंटेल तो प्रोसेसर बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है और इंटेल का 32 बिट का जो पहला प्रोसेसर था वो था इंटेल पेंटियम। ठीक, इंटेल पेंटियम आया है, फिर इंटेल कोर सीरीज आई है, कोर टू डुओ आया है, क्वाड कोर, ऑक्टा कोर, फिर कोर I three, I five, I seven, वर्तमान में कोर I nine, ये सीरीज चल रही है। तो इंटेल तो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा प्रोसेसर बनाने वाली कंपनी है, इसीलिए इसका तो प्रोसेसर ही है। मैकिंटोश और 8086 इंटेल कंपनी का ही एक प्रोडक्ट है 8086 जो 16 बिट का प्रोसेसर है। ठीक, तो 8086 भी प्रोसेसर है, लेकिन मैकिंटोश की हम बात करें और यहाँ लिख दिया है ओएस, ओएस का मतलब होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो अगर ये नहीं भी पता हो और आपको पता है ओएस का मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो भी आप इस आंसर को टिक कर सकते थे, सही बना सकते थे। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और बाकी सभी क्या है, प्रोसेसर। ठीक, तो यही है डिटेल एनालिसिस की, जो भी ऑप्शन है हम उसके बारे में भी चीजों को सीखते जाएंगे। आप इसका एक नोट्स भी बना सकते हैं और आपको अगर आप computer से अवेयर हैं तो बिंदास आप अपना रिवीजन करते जाइए, प्रैक्टिस करते जाइए। लेकिन अब आप अवेयर नहीं है तो आपको इसका भी नोट्स बनाना चाहिए। जो भी मैं कह रहा हूं आप नोट्स बनाते जाइए, वो एग्जाम में है, उन्हीं चीजों को हम देख रहे हैं और उसी आधार पे आने वाले परीक्षाओं में भी प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या कह रहा है, किसी भी प्रकार का कोई भी computer खाली स्थान के द्वारा नियंत्रित होता है, यूजर के द्वारा मतलब जो computer का उपयोग कर रहा है, प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन के द्वारा, बूटिंग के द्वारा, हार्डवेयर के द्वारा। तो देखिए आप दिए गए ऑप्शन में आपको चूज करना है। तो भाई यूजर कंट्रोल नहीं करता है, यूजर केवल अपनी रिक्वेस्ट डालता है कि मुझे ये चाहिए, दो और दो को जोड़ के मुझे बताओ। करता तो आपका कंट्रोल computer ही है। ठीक, अब कंट्रोल कैसे होता है, नियंत्रित कैसे होगा? प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन, हाँ एक संभावित आंसर हो सकता है। बूटिंग, बूटिंग से कंट्रोल नहीं होता, बूटिंग आपका computer को स्टार्ट करने का प्रोसेस है, इसीलिए बूटिंग तो आंसर नहीं होगा, यूजर भी आपका आंसर नहीं होगा, और हार्डवेयर जो है वो computer computer को नियंत्रित करने का कार्य नहीं करता, इसीलिए यहां पर हमारा आंसर क्या होगा, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शंस। कुल मिला के ये सॉफ्टवेयर है, जो प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन लिखा है उसका तात्पर्य यहां पर सॉफ्टवेयर से है कि सॉफ्टवेयर है जो सभी कार्य को नियंत्रित कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आते हैं। निम्नलिखित में से कौन यूजर को निम्नलिखित में से कौन यूजर को computer से इंटरेक्ट कराता है? ठीक है, आप देखिए ये व्यापम का विवादित क्वेश्चन रहा है, मैं आपको इसको डिटेल में बता दे रहा हूं। ये परीक्षाओं में एक दो बार पूछा गया है। अब विवादित क्या है और कैसे है उसे आप ध्यान देंगे। निम्नलिखित में से कौन से computer यूजर को computer से इंटरेक्ट करता है? Command line interface, graphical user interface, A और बी दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक, तो इसमें व्यापम के द्वारा ग्राफिकल यूजर इंटरफेस एक परीक्षा में आंसर लिया गया और दूसरी परीक्षा में ए और बी दोनों लिया गया। सही आंसर है इसका ए और बी दोनों। ठीक, क्योंकि हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन यूजर को computer से इंटरेक्ट करता है? तो computer से इंटरेक्ट आपका कमांड लाइन इंटरफेस भी करता है और graphical user interface. Graphical user interface क्या होता है, जब आपको computer या मोबाइल के स्क्रीन में आपको कुछ ग्राफिक्स दिख रहा है, इमेज दिख रहा है, आइकन दिख रहा है, पिक्चर दिख रहा है, एरो दिख रहा है, तो ये कहला रहा है क्या, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। लेकिन computer में आपको केवल टेक्स्ट दिख रहा है, जैसे एमएस डॉस में काले रंग का स्क्रीन होता है, सफेद रंग का टेक्स्ट होता है, केवल आप वहां कमांड लिख सकते हैं, प्रोग्राम कोड लिख सकते हैं, कोई भी चित्र नहीं दिख रहा है, कोई भी ग्राफिक्स नहीं दिख रहा है, तो ऐसा इंटरफेस क्या कहला रहा है, कमांड लाइन इंटरफेस। मूवीज में आपने देखा होगा हैकर लोग खटखट खटखट खट टाइप कर रहे हैं, तो वो क्या है, बेसिकली कमांड लाइन इंटरफेस है। लेकिन computer से इंटरेक्ट तो कर रहे हैं ना, और बिना computer से इंटरेक्ट किए टाइप तो नहीं कर रहे, तो इंटरेक्शन वहां भी होता है। इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, लेकिन किसी परीक्षा में इसका आंसर बी लिया गया है। आप एक पॉइंट और समझिए, व्यापम की परीक्षाओं में ऑथेंटिक दावा पत्ती नहीं पहुंच पाती, इसीलिए computer के कुछ क्वेश्चन किसी परीक्षा में कुछ और किसी परीक्षा में कुछ ले लिए जाते। तो मैं आपको एग्जैक्ट भी बताते जाऊंगा क्या है और परीक्षा में क्या लिया गया है वो भी बताते जाऊंगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। फिर भी इसके अतिरिक्त यदि आपको कोई डाउट है, आप नीचे मेरा नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप मेरे नंबर पे कॉल करके भी या मैसेज करके व्हाट्सएप करके भी मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, सीरियल पोर्ट को सीरियल क्यों कहते हैं? ये भी एक विवादित क्वेश्चन है, एग्जाम में इसका आंसर भी गलत लिया गया है, तो इसे समझते हैं इसका आंसर क्या है। देखिए, सीरियल पोर्ट को सीरियल क्यों कहते हैं? सीरियल पोर्ट में सारे पिन एक लाइन में होते हैं, इसीलिए सीरियल पोर्ट कहते हैं। पहला पॉइंट यहां पर आपको यह सीखना है कि सीरियल पोर्ट में एक पिन ही होता है, सारे पिन, बहुत सारे पिन नहीं होते हैं, किसी भी सीरियल पोर्ट में एक पिन होता है। दूसरा, सीरियल नंबर के रूप में प्रिंटर संबोधित होता है, तो सीरियल नंबर का यहां पर कोई लेना देना नहीं। दूसरा ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। तीसरा, प्रिंटर के लिए डेटा सीरियली एक बिट एक समय पर दिया जाता है, तो जी हाँ, किसी भी सीरियल पोर्ट का टेक्निकल डेफिनेशन ये होता है कि इसमें bit by bit data transfer होता है, अर्थात एक बार में एक बिट डेटा ही भेजा जाता है, इसीलिए इसे क्या कहते हैं हम, सीरियल पोर्ट कहते हैं। इसीलिए सी एग्जैक्ट सही आंसर है, लेकिन एग्जाम में बी ले लिया गया। तो बी जो है क्या कि सीरियल नंबर के रूप में प्रिंटर संबोधित होता है, ये तो सरासर गलत है, ठीक। तो इसीलिए इसका सही आंसर क्या होगा, सी, ध्यान रहेगा। चौथा जो लिखा हुआ है आई ट्रिपल ई के द्वारा सीरियल पोर्ट को सीरियल नंबर दिया गया है, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है। आई ट्रिपल ई आपका एक स्टैंडर्ड है जो सीरियल पोर्ट के लिए बनाया गया है। हाँ, आई ट्रिपल ई के द्वारा एक सीरियल पोर्ट का स्टैंडर्ड क्रिएट किया गया है, लेकिन आई ट्रिपल ई के द्वारा सीरियल पोर्ट को सीरियल नंबर दिया गया है, इसलिए उसे सीरियल आ, कहा जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं, ध्यान रहेगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ हमसे क्या कह रहा है, computer का कौन सा भाग प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? तो भाई मदरबोर्ड ही इसका एग्जैक्ट सही आंसर है, इसीलिए इसे मदरबोर्ड कहा जाता है। मदरबोर्ड का एक टेक्निकल डेफिनेशन यही है कि computer के सभी पार्ट को, सभी युक्तियों को, सभी यूनिट को आपस में जोड़ना किसका कार्य है? मदरबोर्ड, ना कि सीपीयू, ना कि पंच कार्ड और ना कि चिप, ठीक। सीपीयू तो आपका एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, पंच कार्ड एक इनपुट डिवाइस है एक प्रकार का, और चिप जो है ये किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में जो लगा होता है वो चिप है, इसीलिए आपका आंसर नहीं होगा। चलिए आगे चलते हैं। इनपुट और आउटपुट डिवाइस computer से खाली स्थान के माध्यम से जुड़े होते हैं, तो सीपीयू के माध्यम से, रैम के माध्यम से, कीबोर्ड। भाई रैम में तो प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन होता है, इंटरनल मेमोरी है वो, प्राइमरी मेमोरी है, रैम जो है प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने का कार्य करता है, तो रैम आंसर नहीं है। कीबोर्ड तो खुद एक इनपुट डिवाइस है, इसीलिए वो आंसर नहीं है। सीपीयू, सीपीयू एक बात समझिए, इसमें क्या है, हड़बड़ी में हम सीपीयू को टिक मार देंगे कि इनपुट और आउटपुट डिवाइस computer से खाली स्थान के माध्यम से जुड़ते हैं सीपीयू। क्यों? क्योंकि computer का जो एक बॉक्स हमें दिखता है कैबिनेट, उसे हम सीपीयू समझते हैं, पर सीपीयू वो नहीं है, हम उसे बोलचाल की भाषा में सीपीयू कह देते हैं, एक्चुअल में वो कैबिनेट ही है। computer का एक बॉक्स है जिसके अंदर बहुत सारी डिवाइस लगी हुई है, वो सीपीयू नहीं है। सीपीयू होता है कंट्रोल यूनिट, एएलयू और प्राइमरी मेमोरी का समूह ही सीपीयू कहलाता है, ध्यान रखेंगे ना। अब यही सब चीजों को हम क्लासेस में सीखते हैं। अब यहाँ तो हम उतने ही फैक्ट कवर कर सकते हैं जो हमारे क्वेश्चन से संबंधित होगा, इसके अलावा बाकी फैक्ट को हम नहीं कवर कर पाएंगे। तो इसीलिए यदि आप कोई अच्छी बुक फॉलो करते हैं तो बुक जरूर फॉलो करें, वहां आपको जानकारी मिलेगी, नहीं तो मेरे कोर्स को ज्वाइन करें, कोर्स के बारे में मैं डिटेल आपको बता चुका हूं। अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और हमारे कोर्स को हमारे एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, ठीक है।
अब इस क्वेश्चन में फिर से आते हैं, तो सीपीयू हमारा आंसर नहीं है, तो हमारा आंसर क्या है? पोर्ट। पोर्ट यानी वो सॉकेट होता है जहां किसी इनपुट डिवाइस का प्लग आके लगेगा, चाहे वो PS2 हो, चाहे आपका कोई सीरियल पोर्ट हो, पैरेलल पोर्ट हो या यूएसबी पोर्ट हो, कोई भी पोर्ट हो, वहां किसके द्वारा कनेक्ट होगा? पोर्ट के द्वारा ही कनेक्ट होता है इनपुट और आउटपुट डिवाइस। ठीक, चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 हमसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 12 हमसे ये कह रहा है कि computer का कौन सा घटक उसके दिल के रूप में माना जाता है। अब देखिए, व्यापम की परीक्षाओं में computer का दिल, computer का मस्तिष्क, computer के ऋण की हड्डी, computer का नर्व सिस्टम, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं और हमेशा अलग-अलग आंसर लिए हैं। ठीक, अब इस क्वेश्चन की हम बात करें, कौन सी परीक्षा का है आपका? डीसीएजी आपका परीक्षा का है। computer का कौन सा घटक उसके दिल के रूप में माना जाता है? तो मॉनिटर तो हो ही नहीं सकता ना, कीबोर्ड भी हो ही नहीं सकता और स्कैनर भी हो ही नहीं सकता, ये सब तो इनपुट आउटपुट डिवाइस है। तो इसीलिए आपका आंसर इसके अंतर्गत क्या होगा? माइक्रो प्रोसेसर। लेकिन याद रखिए माइक्रो प्रोसेसर computer का मस्तिष्क होता है, ब्रेन होता है। माइक्रो प्रोसेसर computer का हृदय, दिल नहीं होता। लेकिन दिए गए ऑप्शन में सुटेबल वही है, इसीलिए वो आपका आंसर होगा। ठीक, तो इसीलिए क्या है, कुछ बुक में फैक्ट लिखा जाएगा कि computer का हृदय जो है वो माइक्रो प्रोसेसर कहलाता है, पर ऐसा नहीं है, दिए गए ऑप्शन में वो आंसर फिट बैठ रहा है। बात समझ में आ रही है? अभी इसी सीरीज में मैं आगे क्वेश्चन कराऊंगा, व्यापम का ही क्वेश्चन है, computer का मस्तिष्क का आंसर लिया है माइक्रो प्रोसेसर, इसी सीरीज में देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा गीगो। गीगो का संबंध किससे है? तो गीगो का संबंध किससे है वो जानने के लिए हमें पहले गीगो को समझना जरूरी है। गीगो का फुल फॉर्म होता है गार्बेज इन और garbage out, garbage in garbage out, इसे ही क्या कहा जाता है? गीगो। यानी कचरा अगर आप इनपुट करोगे तो कचरा ही रिजल्ट मिलेगा, इसे ही क्या कहते हैं? GIGO, garbage in garbage out. अच्छा रिजल्ट डालोगे, अच्छा इनपुट डालोगे तो रिजल्ट भी अच्छा ही मिलेगा, यही इसका कॉन्सेप्ट है। तो अगर यहां मैं गार्बेज शब्द यूज कर रहा हूं तो गार्बेज शब्द का अर्थ क्या होता है? कचरा, गंदा। इसीलिए गीगो, सॉरी, गीगो शब्द का जो संबंध है वो शुद्धता से है, क्वालिटी से है, प्योरिटी से है, ना कि स्वचालित, ऑटोमेटिक, लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी, ये तो कुछ है ही नहीं, व्यापकता यानी डिटेल, ये सब चीजें है ही नहीं। इसीलिए गीगो शब्द का संबंध किससे होगा? शुद्धता से, कि आपका आंसर कितना शुद्ध आ रहा है। अगर आपने शुद्ध इनपुट किया है आंसर निकालने के लिए तो आपका आंसर शुद्ध आएगा, अगर गार्बेज इन किया है तो गार्बेज ही आएगा। computer में गार्बेज मतलब बोलचाल की भाषा में गार्बेज मतलब कचरा होता है, लेकिन computer के टर्म में गार्बेज का मतलब गलत आंसर आना, उटपटांग आंसर आना। यानी मान लीजिए मैथ्स के किसी क्वेश्चन में आपका एग्जैक्ट आंसर 12 आना है, लेकिन आपने कुछ गलत इनपुट कर दिया, गार्बेज इन कर दिया, इसीलिए बारह दशमलव समथिंग समथिंग कुछ ऐसा आंसर आ रहा है, ऐसा। ठीक, समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक, अपरिष्कृत वस्तुओं का संग्रह है। अपरिष्कृत वस्तु, परिष्करण मतलब कहलाता है प्रोसेसिंग, और अपरिष्कृत यानी जो प्रोसेस नहीं हुआ है। ठीक है, तो थोड़ा हिंदी इंग्लिश ऐसा आप मैनेज करके चलेंगे। तो जो प्रोसेस नहीं हुआ है वो क्या कहलाता है? डेटा। और जो प्रोसेस हो चुका है वो क्या कहलाता है? इंफॉर्मेशन। तो अपरिष्कृत वस्तुओं का संग्रह क्या कहलाएगा? डेटा। ध्यान रहेगा। तो computer का बेसिक है ये कि डेटा सीपीयू में जाकर प्रोसेस होता है और क्या बनता है? इंफॉर्मेशन। और यही एक कॉन्सेप्ट से कम से कम पचासन क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं, यहाँ अभी आपको दिख जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आते हैं। 8085 एक खालिस्तान बिट माइक्रो प्रोसेसर है, तो याद रखिए 4004 चार बिट माइक्रो प्रोसेसर है, 8085 आठ बिट माइक्रो प्रोसेसर है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। 8086 16 बिट माइक्रो प्रोसेसर है और पेंटियम से 32 बिट माइक्रो प्रोसेसर की शुरुआत होती है। ठीक है, ध्यान रहेगा। चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 हमसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 16 हमसे ये कह रहा है कि बूटिंग प्रोसेस के समय सिस्टम मेमोरी को कहां से पहले काउंट करती है। ठीक है, तो बूटिंग प्रोसेस जो होता है, बूटिंग प्रोसेस आप समझ लीजिए, बूटिंग प्रोसेस कहने का मतलब यह है कि जब सिस्टम प्रारंभ हो रहा है वो बूटिंग प्रोसेस है, या कोई भी प्रोग्राम जो है रीड हो रहा है वो भी बूटिंग प्रोसेस कहलाता है। तो बूटिंग प्रोसेस के समय सिस्टम मेमोरी को कहां से पहले काउंट करती है? Expansion memory board. Expansion memory board यानी ये एक्सटर्नल मेमोरी हो गया, जैसे मोबाइल में एक एक्सटर्नल मेमोरी रहता है वैसा ही ये एक्सटर्नल मेमोरी जैसा हो गया, तो ये तो आपका आंसर नहीं है। वीडियो एडाप्टर ये तो बिल्कुल नहीं है, इसका बूटिंग से कोई भी संबंध नहीं है। वीडियो एडाप्टर कहने का मतलब मॉनिटर से संबंधित जो आपके पोर्ट है वो वीडियो एडाप्टर कहला रहे हैं, तो ये भी आपका आंसर नहीं है। सिस्टम बोर्ड में भी हो सकता है। कैश जो है आपका मेमोरी का एक प्रकार है जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट करते समय काम आता है, इसीलिए कैश भी इसका आंसर नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? सिस्टम बोर्ड। ठीक, तो सिस्टम बोर्ड ही इसका एग्जैक्ट सही आंसर है, ध्यान रहेगा सिस्टम बोर्ड। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है? computer ऑन होने के पश्चात बूटिंग प्रोसेस का निष्पादन करता है। भाई बूटिंग प्रोसेस मैंने आपको बताया computer ऑन होने के बाद का जो पहला प्रोसेस है। अब इंटीग्रिटी टेस्ट, इंटीग्रिटी टेस्ट जैसा टेस्ट नहीं होता।
Power on self test, जी हाँ पोस्ट। computer जब भी ऑन होता है तो सबसे पहले क्या होता है? पोस्ट होता है। पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में आता है। करेक्ट फंक्शनिंग टेस्ट ये भी नहीं होता, रिलायबिलिटी टेस्ट ये भी नहीं होता। तो computer जब बूटिंग प्रोसेस करता है या computer जब ऑन होता है तो सबसे पहले क्या होता है? Post, power on self test. ठीक, चलिए आगे चलते हैं। क्या लिखा हुआ है? मेमोरी यूनिट खाली स्थान का एक भाग है। ठीक है, तो मेमोरी यूनिट खाली स्थान का एक भाग है, तो भाई आउटपुट डिवाइस तो नहीं है memory unit. Central processing unit, जी हाँ, इनपुट भी नहीं है, कंट्रोल भी नहीं है। कंट्रोल यूनिट के अंतर्गत केवल प्रोसेसर ही आता है, ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए मेमोरी यूनिट किसका भाग है? Central processing unit. Central processing unit के तीन भाग होते हैं, control unit, arithmetic logic unit और मेमोरी यूनिट। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 हमसे क्या कह रहा है? computer का संशोधित आंकड़ा यानी प्रोसेस्ड आंकड़ा क्या कहलाता है? तो भाई जो प्रोसेस्ड नहीं है वो डेटा है, और जो प्रोसेस्ड हो चुका है वो इंफॉर्मेशन है। तो इनपुट आउटपुट, computer का संशोधित आंकड़ा क्या कहलाता है? इनपुट आउटपुट प्रोसेसर सभी। तो computer का संशोधित आंकड़ा हमारा आउटपुट कहलाता है। भाई इनपुट तो डेटा जा रहा है, आउटपुट ही इंफॉर्मेशन मिल रहा है, तो संशोधित आंकड़ा क्या कहलाएगा? आउटपुट, ऑप्शन नंबर बी, यही इंफॉर्मेशन है। ठीक, चलिए आज का हम आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। computer प्रोसेस का मुख्य लक्ष्य डेटा को खाली स्थान में बदलना है, तो डेटा को खाली स्थान में बदलना है, सूचना में बदलना है। वही डेटा प्रोसेस होके क्या बनता है? इंफॉर्मेशन। computer का मेन कार्य यही है, रॉ डेटा को इकट्ठित करना और उसे काम की किसी इंफॉर्मेशन में अर्थात सूचना में कन्वर्ट करना। ठीक, तो चलिए आज हमने 20 क्वेश्चन कवर किया है। आने वाले वीडियोस में हम प्रयास करेंगे और ज्यादा क्वेश्चन कवर कर सकें। इस तरीके से हम डिटेल एनालिसिस करते रहेंगे। आप इस वीडियो सीरीज से जुड़े रहिए। अगर आपको कुछ भी डाउट है कमेंट बॉक्स पे जरूर बताइए, वीडियो को शेयर जरूर करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, आप computer के मेरे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन कोर्स की फीस मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए है और लाइव क्लास आप हजार रुपए में ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त hostel warden का कंप्लीट रिकॉर्डेड कोर्स, व्यापम का लॉन्ग टर्म कोर्स, सीजीपीएससी प्रीलिम्स और मेंस के लाइव तथा रिकॉर्डेड कोर्स भी आप हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक, तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक थैंक यू।